हेलो बच्चों, तो आशा करता हूँ कि आप सभी लोग मज़े में होंगे, अच्छे से पढ़ाई लिखाई कर रहे होंगे और इसी होप के साथ हम लोग part third of centre of mass का वीडियो कंटिन्यू करते हैं और इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं centre of mass of frames, right. चलिए अब तो वीडियो शुरू हो चुका है, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, चैनल का नाम है NEWTON 9.8 और दैट्स ऑल। तो चलिए हम लोग पार्ट थ्री को शुरू करते हैं। पार्ट थ्री में आपका देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर वन में दिया हुआ है कि two rods of same length and mass are placed as shown, then find position of centre of mass. देखिए मैंने तो यहाँ पर डायग्राम को ड्रॉ कर दिया है, तो इसमें कुछ आपको हेल्प मिल सकता है, राइट। एग्जाम्स में क्या करता है, एग्जाम्स में क्वेश्चन डिफिकल्ट नहीं होते हैं, बस उसको कुछ इस तरीके से पूछेगा कि आप होपलेस हो जाओगे, राइट। वो करेगा क्या कि find the centre of mass of T shape frame, that's all. आपसे पूछा जाए कि centre of mass of T shape frame, तो इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं कि this is nothing but a T shape frame, right. इसको हम लोग बोल सकते हैं कि टी शेप, आप सबको टी आता होगा, right. This is nothing but T shape frame. तो देखिए मैं सिंपल सा तरीका यूज करता हूँ कि मैंने क्या करने वाला हूँ, बिल्कुल आसान सा चीज़ को यूज करने वाला हूँ कि जो इस रॉड का होगा, जो आपका एक्स एक्सिस पे रखा उसका centre of mass obviously rod uniform है, तो इसका सेंटर ऑफ मास यहाँ होगा फर्स्ट रॉड का, राइट। और सेकेंड रॉड का तो एग्जैक्टली मिड पॉइंट यही है, तो सेकेंड रॉड का यहाँ पर होगा सेंटर ऑफ मास। तो आपके पास दो ऑप्शंस हैं, एक तो है कि डायरेक्ट फार्मूला से लगाइए, और इस केस में आपको एक्सीएम ही निकालना है। पूछिए कि एक्सीएम क्यों निकालना है, पूछिए पूछिए। तो इसलिए है कि ये बात तो गारंटी है कि सेंटर ऑफ मास दोनों पॉइंट्स को जोड़ने वाले लाइंस पे ही कहीं लाई करेंगे, राइट। एक बात आपको ये भी ध्यान रखना है कि मैं यहीं पे आपको बता देता हूँ कि अगर दो पॉइंट्स, दो पॉइंट्स हैं, ठीक है, तो सेंटर ऑफ मास जो होता है हमेशा लाइन ज्वाइनिंग पॉइंट मासेज पे ही लाई करता है। दो पॉइंट्स की बात करें, जैसे कि तीन पॉइंट के, तीन पॉइंट में आपका लाइन काफ़ी सारा हो जाएगा, लेकिन if there are only two point masses then centre of mass will lie somewhere between the masses and it will be on the line joining both masses, right. मतलब मैं ये बोलना चाह रहा हूँ, हिंदी रूपांतरण ये है इसका कि अगर दो मासेज हों तो उस केस में जो सेंटर ऑफ मास होता है दोनों मास को ज्वाइन करने वाले लाइन पे कहीं ना कहीं लाई करता है। कहीं ना कहीं कहने का मतलब हैवी मास की तरफ लाई करता है। एक बात और भी ध्यान रखिए कि जरूरी नहीं है कि सेंटर ऑफ मास हमेशा जो है बॉडी के अंदर ही लाई करेगा। जैसे कि दो पॉइंट मास से आप लिए तो सेंटर ऑफ मास कहाँ लाई कर रहा है, बीच में कहीं लाई कर रहा है, right. So this is not, this is not on the body, it is outside the body.
तो ज़रूरी नहीं होता है कि सेंटर ऑफ मास पे आपको मास दिखे ही, कुछ ना कुछ मास होना ज़रूरी है, ज़रूरी नहीं है ऐसा। सेंटर ऑफ मास यहाँ, जैसे कि ट्रायंगुलर फ्रेम था तो ट्रायंगुलर फ्रेम में यहाँ पर सेंटर ऑफ मास लाई कर रहा था, वहाँ पर कोई मास दिख तो नहीं रहा था मेरे को। तो इसलिए बोल रहा हूँ कि सेंटर ऑफ मास एक वर्चुअल पोजीशन है, एक मैथमेटिकल इक्वेशन है, एक मैथमेटिकल डिराइव्ड फार्मूला है। उसको हम लोग यूज इसलिए करते हैं क्योंकि फिजिक्स आसान हो जाता है और हम लोग को हमेशा मुश्किल चीज़ों को आसान करने का ही कोशिश होता है, राइट। अब इसका मतलब ये नहीं कि तो चीज़ें मुश्किल खोजनी ही क्यों है, खोजनी तो है ही नहीं, तो हम लोग आगे कैसे बढ़ेंगे। तो एक्सीएम खोजने के बाद मुश्किल चीज़ों को आसान करना है, राइट। तो एक्सीएम हम लोग को कैलकुलेट करना है। तो फार्मूला सिंपल है आपका, M one X one plus M two X two, दो ही मासेज हैं तो divide by total mass which is M one plus M two. So let's talk about M one. M one is nothing but M. What is the coordinate of X one? X one is L by two, I think you can say right. This length is how much? It's L by two. Second point mass जो है, सेकेंड रॉड है, उसका सेंटर ऑफ मास का एक्स कोऑर्डिनेट कितना है जो कि वहाँ है, तो आप देख सकते हैं उसका x coordinate already x axis पे ही रखा हुआ है and that is equal to L. तो M one X one plus M two X two, so M two is M and X two is L, divide by total mass which is equal to two M, right. So the value of X C M, X C M is equal to how much? It's, uh, आप एम को कैंसिल कर लीजिए तो three L by two by two, तो एक्चुअली हो जाएगा थ्री एल बाई फोर। अब देखिए इसको हम लोग ऐसे भी कैलकुलेट कर सकते हैं, एक्चुअली यही आपका आंसर है। अब उसमें क्या, इसको हम लोग कैसे कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, आपको शायद आपको पहले से ही पता होगा कि देखिए अगर रॉड्स हैं, ठीक है, ये मैं मानकर चला हूँ कि आपको कुछ नहीं आता, ठीक है, जो कि मैं शायद सही हूँ। तो आपको अगर टी शेप का ऐसा रॉड है तो सेंटर ऑफ मास कैलकुलेट करना बिल्कुल आसान है। बोलिए कि आसान कैसे है, तो मैं बोलूँगा कि इसका सेंटर ऑफ मास यहाँ लाई किया, इसका सेंटर ऑफ मास यहाँ लाई किया, और दोनों का मास इक्वल है, तो दोनों का मास इक्वल होने पे सेंटर ऑफ मास एग्जैक्टली कहाँ लाई करता है, बीच में। तो this is C M, total C M, this is point, uh, centre of mass of first, first frame means the horizontal frame, and this is the center of mass of second frame, or you can say second rod, which is the vertical one, right? तो सेंटर ऑफ मास एग्जैक्टली बीच में लाई करेगा, एग्जैक्टली बीच में लाई करेगा दोनों के। तो आप सिंपल सा बात देख सकते हैं कि this length is nothing but how much, L by two यहाँ तक हो चुका था, एल बाई टू यहाँ तक हो चुका था, और एल बाई टू का आधार होता है एल बाई फोर, तो एल बाई टू और ये एल बाई फोर हो चुका है, तो कितना हो जाएगा three L by four, three L by four, right. तो हम लोग ऐसे कैलकुलेट कर सकते हैं। अब इसको आपसे पूछा जाता है, this is nothing but L shaped rod provided the length of both frames are equal and mass is also equal. तो इस केस में आपको सेंटर ऑफ मास निकालना है। चलिए, तो इसका सेंटर ऑफ मास जो फर्स्ट मास है उसका सेंटर ऑफ मास कहीं यहाँ लाई करेगा, मैं इसको दिखा देता हूँ येलो कलर से। तो इसका सेंटर ऑफ मास आपका यहाँ लाई करेगा, so this is the centre of mass of first point mass, first rod, and this is the centre of mass of second rod, right. So this is second one.
करेक्ट। तो अगर हम लोग सेंटर ऑफ अगर ज्वाइन करें तो शायद आपको यहीं से पता चल रहा होगा कि सेंटर ऑफ मास कहीं एग्जैक्टली बीच में लाई करेगा, करेक्ट। दोनों का एग्जैक्टली बीच में क्योंकि मासेज इक्वल हैं। अब देखिए, अब सेंटर ऑफ मास लिखना हो तो इसका हम लोग अगर लिखने की कोशिश करें, जो फर्स्ट मास है उसका सेंटर ऑफ मास लिखने की कोशिश, तो x coordinate is nothing but L by two and Y coordinate is zero. And for the second mass, for the second mass the x coordinate is how much? X coordinate is L and y coordinate is how much? It's minus L by 2. X coordinate is L and y coordinate is minus L by 2, right? तो अगर हम लोग सॉल्यूशन की बात करें तो सॉल्यूशन में आपका लिख सकते हैं कि X C M, M one X one, M one is M and X one is how much? It's L by two. M two X two, M two कितना है आपका एम एंड एक्स टू कितना है उसका एल, जो सेकेंड मास उसका एक्स कोऑर्डिनेट कितना है एल है। Divide total mass is nothing but two M, so this is going to be three L by four, same as the last one, right. And Y C M की बात करें तो वाई सी एम आपका एम वन हो जाएगा M, M one Y one, जो फर्स्ट रॉड है जो आपका हॉरिजॉन्टली रखा हुआ है उसका वाई कोऑर्डिनेट तो जीरो है, एक्स एक्सिस पे रखा हुआ, तो M one Y one, M two Y two, M and Y two क्या है आपका minus L by two, divide by two M, divide क्या हो सकता है टू एम, तो यहाँ से आपका माइनस एल बाई क्या आ जाएगा फोर। तो फाइनली जो सेंटर ऑफ मास पीसीएम आप लिख सकते हैं, तो पीसीएम का जो वैल्यू हो जाएगा X coordinate is three L by four and Y coordinate is minus L by four, correct. So that's all. और किसी को कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री अच्छी है तो आप आराम से इसको गेस भी कर सकते हैं। आप गेस कैसे कर सकते हैं, तो ये जो है पॉइंट, इसका एक्स कोऑर्डिनेट आप देख सकते हैं कि पूरा आपका अगर पूरा यहाँ से यहाँ का अगर लेंथ हम लोग देखें, एक सेकेंड में इसको यहाँ कर सकता हूँ, इसको थोड़ा बैक टू द टाइम चला जाए हम लोगों का, क्यों गंदा किया जाए उसको, राइट। तो अगर मैं बात करूँ कि सपोज कीजिए कि आपका ये फ्रेम था, राइट, एक ये आपका फ्रेम हो गया, एक ये आपका फ्रेम हो गया, करेक्ट। तो अगर हम लोग सेंटर ऑफ मासेज को अगर ज्वाइन करें, इसको यहाँ रखेंगे और इसको हम लोग कहाँ रखेंगे यहाँ, अगर हम लोग इसको ज्वाइन करें तो सेंटर ऑफ मास एग्जैक्टली बीच में लाई करें क्योंकि दोनों मास इक्वल है। अब देखिए एल बाई टू ये हो चुका है और यहाँ से एल बाई टू आपका पूरा है, तो आधा जो होगा, ऑब्वियस सी बात है क्योंकि बीच में है, तो आधा जो होगा एल बाई फोर होगा, राइट। और सिमिलरली आप यहाँ भी देख सकते हैं कि पूरा जो है आपका एल बाई टू है, पूरा जो है आपका कितना हो चुका है L by two, right. This is nothing but L by two. तो ये पॉइंट एग्जैक्टली मिड पॉइंट है, तो इस पॉइंट को हम लोग कितना बोल सकते हैं कि एल बाई फोर, यहाँ से कितना बोल सकते हैं कि एल बाई फोर बोल सकते हैं, करेक्ट। तो आपका जो एक्स कोऑर्डिनेट है सेंटर ऑफ मास का अगर देखना हो आपको, तो सेंटर ऑफ मास का जो एक्स कोऑर्डिनेट है आपका इतना हो जाएगा, which is nothing but L by two plus L by four. और वाई कोऑर्डिनेट है आपका देख सकते हैं, तो वाई कोऑर्डिनेट आपका यहाँ से हो जाएगा नीचे की तरफ, which is nothing but how much, L by four, just L by four, correct. तो फाइनली आंसर आ चुका है आपका, सेंटर ऑफ मास यहाँ हो गया। होप कि ये बात आपको समझ में आ गई। तो this is the x coordinate of centre of mass, this is the actually this is y axis. So this point is, this length is x coordinate of center of mass and this length is y coordinate of center of mass, but it's negative, y coordinate is negative, right? चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। इसका अगर सोल्यूशन का बात करें तो ये थोड़ा अलग टाइप का क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये दिया हुआ कि जो दोनों <clears throat> दोनों आपका जो फ्रेम है, फ्रेम कहने का मतलब एक आपका रॉड हो चुका है और एक सर्कुलर, अ, रिंग आप इसको बोल सकते हैं, सर्कल आप मान लीजिए, ठीक है। दोनों सेम ही वायर से बने गए हैं। लिखा हुआ कि a rod and a ring both are made of same wire, then find centre of mass of system, centre of mass of system. तो दोनों का एक्चुअली इसमें मास सेम नहीं है, बल्कि दोनों का क्या है, वायर सेम है, जिस वायर से बना है। तो एक्चुअली इस केस में हुआ क्या कि अगर आपको मास निकालने हैं, अगर आपको निकालना है क्या मास, तो अगर मेरे को अगर निकालना हो, सपोज कीजिए मास, एक सेकेंड, अगर मेरे को निकालना होगा आपका मास, तो इसको मैं नाम दूंगा M one and I will assume that this mass is M two. अगर सेंटर ऑफ मास की बात करें तो सेंटर ऑफ मास जो फर्स्ट मास का होगा यहाँ पर होगा, और second centre of mass of जो सेकेंड मास होगा वो आपका यहाँ पर होगा, राइट। सेकेंड मास का सेंटर ऑफ मास यहाँ पर होगा, करेक्ट। तो, तो अगर हम लोग बात करें तो एम वन का वैल्यू अगर हम लोग कैलकुलेट करें तो एम वन का वैल्यू देखिए, अब दोनों का तो रॉड, दोनों जो फ्रेम्स बने हैं वो सेम रॉड से बने हैं, सेम वायर से बने हैं। तो अगर आपका फ्रेम जो है सेम वायर से बना है तो हम लोग ऐसा बात बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं कि दोनों का मास पॉइंट लेंथ सेम है। दोनों का जो है मास पर यूनिट लेंथ क्या है आपका सेम, हम लोग मान सकते हैं क्योंकि दोनों का वायर तो आपका सेम है। तो I will assume that let mass point length is lambda, let mass per unit length is lambda, right. So if the mass point, mass point length का मतलब हो सकता है कि मैंने पहली बार यूज किया है, लेकिन आप इसको ऐसा मान सकते हैं कि यूनिट लेंथ का मास, यूनिट लेंथ जो है फिजिक्स में वन मीटर होता है, तो वन मीटर का मास सपोज कीजिए कि लैम्डा है, तो टू मीटर का कितना होगा lambda into two, three metre का कितना होगा लैम्डा इंटू थ्री। तो एक मीटर का मास लैम्डा है तो एल मीटर का मास कितना होगा लैम्डा इंटू एल। तो हम लोग इस तरीके से मासेस कैलकुलेट करते हैं अगर आपका मास पॉइंट लेंथ दिया हो।
तो अगर मुझे को, मेरे को कैलकुलेट करना हो M one, so I will say that lambda into L will be the mass of straight rod, right. अगर हम लोग कैलकुलेट करना हो एम टू, तो एम टू लैम्डा हो गया मास पॉइंट लेंथ, और कितना लेंथ है, जो रिंग है उसका लेंथ कितना है आपका, तो बोले हैं कि ये तो डायमीटर जो है आपका एल है। आप सभी लोग को पता होगा कि डायमीटर जो है आपका देख सकते हैं कि एल है। मैं इस पर को दिखा देता हूँ आपको, this is the value of diameter actually, so the diameter is L. तो जो डायमीटर अगर एल हो तो उसका जो पेरीमीटर, जो पूरा लेंथ होता है रिंग का, उसको हम लोग बोल सकते हैं कि pi into D, D is L, तो पाई इंटू एल। तो एम टू का वैल्यू मेरे को लिखना हो कि mass point length is lambda into the total length of the ring is equal to how much, lambda into L, lambda into D, और you can say lambda into L. So this is the value of M two. Now if you talk about the centre of mass, देखिए इसमें अगर सेंटर ऑफ मास कैलकुलेट करना तो आपको वाई नहीं कैलकुलेट करना, बस एक्स कैलकुलेट करना हो। आपको बात समझ में आ रही होगी, कोई गलती से यहाँ बीच में नहीं लेगा, राइट। यहाँ दिखने में लग रहा है कि है बीच में, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। सेंटर ऑफ मास कहीं भी लाई कर सकता है, उसको हम लोग कैलकुलेट करने के बाद लिखेंगे। तो सेंटर ऑफ मास में बोल रहा हूँ कि आपको वाई कोऑर्डिनेट नहीं कैलकुलेट करना है, बस आपको क्या, क्या कैलकुलेट करना है, X coordinate of centre of mass. तो X coordinate of centre of mass, क्योंकि वाई कोऑर्डिनेट आपका जीरो होगा, पूरा का पूरा जो दोनों है एम वन और एम टू, दोनों का सेंटर ऑफ मास जो वन पॉइंट वन और पॉइंट टू, दोनों का जो सेंटर ऑफ, दोनों का जो सेंटर ऑफ मास है वो एक्स कोऑर्डिनेट पे लाई कर रहे हैं। मतलब मैं फिर से मैं दिखा देता हूँ कि ये आपका रॉड हो गया, इसका सेंटर ऑफ मास आपका यहाँ हो गया, राइट। ये आपका हो गया क्या, रिंग, रिंग का सेंटर ऑफ मास आपका कहाँ है, यहाँ पर है, राइट। तो अगर मेरे को कैलकुलेट करना हो कि सेंटर ऑफ मास कहाँ होगा, तो दोनों के कहीं बीच में आने वाला है, तो उसके लिए आपको एक्स वन चाहिए। तो एक्स वन का वैल्यू मैं लिख देता हूँ कि एल बाई टू है, और एक्स टू चाहिए तो एक्स टू का वैल्यू आप देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ से यहाँ तक आपका एल हो चुका है, और जो रेडियस हो जाएगा, सेंटर का जो रेडियस हो जाएगा, सॉरी सर्किल का जो रेडियस हो जाएगा वो कितना हो जाएगा आपका L by two, correct. Circle का रेडियस कितना, एल बाई टू। तो फाइनली जो एक्स टू हो जाएगा वो L plus L by two. So I can write here the value of x1 is L by 2 and the value of x2 is nothing but how much, L plus L by 2, which is going to be 3L by 2, right. तो ये आपका x2 हो जाएगा, करेक्ट। चलिए अब हम लोग अगर कैलकुलेट करें XCM, so the formula is m1 x1 plus m2 x2 divided by m1 plus what, m2 plus m1 plus m2. So the value of XCM is now m1 x1. m1 is how much? It's lambda into L, and x1 is how much? It's L by 2, correct? M2 L2, so the M2 is lambda into, I think I have taken wrong value in case of M2, it should be pi L, क्योंकि जो लेंथ है आपका पाई इंटू एल होगा, राइट। तो लैम्डा इंटू कितना, Pi L, this is the value of M two and X two is how much, three L by two, right. ये आपका एम टू हो चुका है। And divide M one plus M two, M one plus M two is lambda into L plus lambda pi L. चलिए हम लोग का लैम्डा तो होता है हमेशा कैंसिल होता है, इसी कारण से वो आंसर से मेंशन नहीं करते हैं क्वेश्चंस में। तो इसको हम लोग अगर एक्स टू का एक्स सी एम का वैल्यू अगर कैलकुलेट करें तो लैम्डा आपका कैंसिल हो जाएगा, एल भी आपका एक कैंसिल हो चुका है। तो लैम्डा एल को हम लोग कैंसिल कॉमन ले लेते हैं तो आपका हो जाएगा L by two first term में, और लैम्डा इंटू एल अगर आप यहाँ से भी कैंसिल करते हैं तो आपका आता है three pi L by two and I am taking lambda into L common divided by, आप अगर लैम्डा इंटू एल कॉमन लेते हैं तो आपका कितना हो जाएगा one plus pi into lambda L. So the value of X C M is now, चलिए एल सी एम हम ले लेते हैं तो आपका हो जाएगा finally L plus three pi L divided by two आपका डिनोमिनेटर में चला जाएगा और आपका हो जाएगा वन प्लस पाई। और you can finally say the value of X C M is equal to, L को आप कॉमन लीजिए तो आप लिख सकते हैं L into three pi plus one divided by pi plus one. So this is the value of X C M. I hope all of you understood the question. This actually ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है, इसमें सारे क्वेश्चन ऐसे, ऐसे नहीं कि मैं वो कर रहा हूँ, लेकिन ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है, आप इसको मान सकते हैं जे एडवांस लेवल का क्वेश्चन है, राइट। तो ऐसा नहीं कि जे जे एडवांस का सबसे जो टफेस्ट लेवल होता है उसको मैं बात कर रहा हूँ, लेकिन ऐसे क्वेश्चंस आपको जे एडवांस में पूछे जाते हैं, इतना आपका लेवल रहता है। जेई मेंस में ही पूछे जाते हैं, लेकिन जेई मेंस में एक one of the toughest question हो जाता है, और नीट में भी अगर बात करें तो नीट में भी ये one of the toughest question आपका हो जाएगा। ऐसे ऐसे क्वेश्चंस में अगर ऐसे क्वेश्चंस को आप प्रैक्टिस करते हैं तो आपसे जो क्वेश्चंस इसके अलावा पूछे जाएँगे वो बिल्कुल ही आसान लगेंगे, बच्चों वाले लगेंगे। जैसे कि आप ये सब देख सकते हैं कि आप पूछेगा कि centre of mass of T shape क्या होगा, एल शेप क्या होगा, तो उसको आप आसानी से सॉल्व कर, आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कुछ और क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, कुछ नौ थ्योरी के साथ आएँगे। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक।